बिहार की सियासत पर लग रही तमाम अटकलों पर अब विराम लग गया है। राजधानी दिल्ली में आयोजित पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पार्टी अध्यक्ष ललन सिंह ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। ललन सिंह के इस्तीफे के बाद अब पार्टी की कमान नीतीश कुमार के हाथों में जानी तय है। अब ललन सिंह की विदाई पर बीजेपी नेताओं ने किस तरह तंज कसा, सुनिए।
नीतीश जी की पार्टी है, ये प्राइवेट लिमिटेड पार्टी है, फर्क क्या पड़ता है? नीतीश जी बने या पहले आरसीपी जी थे, उसके पहले सरदे जौहर साहब थे, कोई नई बात नहीं है।
एनडीए में आने की बात चल रही है सर, कोई है कुछ उम्मीद?
ऐसा कोई हमारे यहाँ कोई राष्ट्रीय स्तर पर ना प्रदेश स्तर पर कोई वार्ता, कोई चिंता इस पर नहीं चल रही है।
नीतीश जी अध्यक्ष बनेंगे तो कुछ होगा?
कोई दिक्कत नहीं है, एकदम उनसे लड़ने के लिए तैयार हूँ।
आप सुनिए क्या कहना है इस मामले पर विजय कुमार सिन्हा का।
जो आया है जाना तय है, जो जन्म लिया है मरना तय है, लेकिन जो जाता है वो कीर्ति करके जाता है, उसकी वृत्ति उसके जस को बढ़ाता है। लेकिन इनकी विदाई जिस तरह से हुई है, इनका जो वृत्ति था इनके कीर्ति को घटा दिया। एक स्वाभिमानी व्यक्ति कभी इस तरह का विदाई स्वीकार नहीं करता है। जब पार्टी का विश्वास नहीं रहे, नेतृत्व का विश्वास नहीं रहे, उस पद पर रहने का कोई औचित्य नहीं रहेगा। इनको पहले ही इस्तीफा कर देना चाहिए था। इस तरह से प्रेस मीडिया लोगों के बीच अपनी दुर्गति करा के जाना, मुझे अफसोस है, हमारे क्षेत्र के सांसद हैं, ये कतई उचित नहीं है। श्रीमान लालू प्रसाद यादव बहुत दुखी हैं आज। उनके सपना को साकार करने वाले सबसे हथियार जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन बाबू थे। उनका पुत्र उत्तराधिकारी जनता का जनादेश नहीं प्राप्त कर सकता है सीएम पद का। वो चाह रहे थे कि मैं जीते जी इस पद पर उसको बैठा दें। अब देखते जाइए आगे आगे होता है क्या, क्या उचाल चलते हैं, क्या क्या वातावरण बनाते हैं, क्योंकि वो भी बड़ा महाठग है और बिहार की जनता के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने में उनको कोई दर्द नहीं होता। इसलिए अभी ये ट्रेलर है, फिल्म पूरी बाकी है। जब धुआं दिखाई पड़े तो आग की संभावना तो रहती ही है। मार्केट में बात आई तो सच्चाई तो होगा ही, घबराहट उसी का है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी, ललन बाबू होम्योपैथिक डॉक्टर बन करके पेट के दांत निकालने के लिए चले थे पहले भी, पलटी मारे थे पहले भी, कांग्रेस में चले गए थे, तो कोई नई बात नहीं है। समाजवादियों का यही कैरेक्टर और चरित्र रहता है।
और जनता समझती है इन लोगों के कैरेक्टर को। राजनीतिक सुचिता और पारदर्शिता के साथ सुशासन भारतीय जनता पार्टी ही कर सकता है। और भारतीय जनता पार्टी हमेशा कहती है कि मैं सत्ता के लिए राजनीति नहीं करता, सुशासन के लिए करता हूं। और नीतीश कुमार जी को सुशासन के लिए गद्दी पर बैठाया था, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को जिन लोगों ने प्रधानमंत्री का सपना दिखा करके दुशासन के गोद में जा करके कुशासन को स्थापित कर दिए, आज सबको पश्चाताप हो रहा है, देर से ही सही, लेकिन लोग को समझ में आ रहा है।